नमस्कार दोस्तों, आज सुबह karachi के अंदर एक काफ़ी बड़ा explosion हुआ है, जिसकी वजह से अभी तक जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो पांच लोगों की मृत्यु बताई गई है और 20 से ज़्यादा लोग अभी तक इंजर्ड हुए हैं। तो यहां पर आज मैं अपने वीडियो में आपको बताऊंगा कि बेसिकली जो प्रोविंसेस हैं Pakistan के अंदर, जैसे कि हमारे देश के अंदर करीब 28 स्टेट्स हैं, तो यहाँ पर राज्यों में बांटा गया है, वैसे ही पूरे Pakistan को करीब 7 प्रोविंसेस में यहाँ पर बांट दिया गया है। तो स्पेशल मेरा फोकस होने वाला है सिंध प्रोविंस के ऊपर। जिस तरह से हमारे हर एक राज्य की कैपिटल होती है, वैसे ही वहां पर जो प्रोविंसेस हैं उनकी कैपिटल होती है। तो सिंध प्रोविंस की जो कैपिटल है वो है karachi. और अक्सर आप न्यूज़ में सुनते होंगे karachi में आज यहाँ पर धमाका हुआ, कल karachi में इधर यहाँ पर blast हुआ। तो आखिरकार ये ऐसा होता क्यों है? वहां की जो पॉलिटिक्स है थोड़ा सा वो मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। ये कहीं ना कहीं रिलेट करता है पार्टीशन से। जब पार्टीशन के बाद यहां पर लोगों का माइग्रेशन हुआ, उसके बाद से पर्टिकुलर ग्रुप में यहां पर कुछ जो है झड़प देखने को मिली और उसके बाद से लगातार karachi के अंदर इस तरह के आपको explosion देखने को मिलेंगे। और यहां पर दूसरा एक Civil War का भी एंगल आ रहा है जो कि मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपने प्रिपरेशन और भी ज़्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो बेसिकली यहाँ पर जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि karachi के अंदर यहाँ पर एक गुलशन इकबाल एक तरह का मस्जिद है, उसी के करीब, और यहां पर बताया जा रहा है कि एक फुटबॉल स्टेडियम है, उसके पास ही एक मल्टी स्टोरी बिल्डिंग में यहां पर blast हुआ है, जिसकी वजह से इतने लोग मारे गए हैं और 20 से ज्यादा लोग इंजर्ड हुए हैं। तो अभी के लिए एग्जैक्टली पता नहीं हुआ है कि क्यों यहां पर blast हुआ है, लेकिन बताया जा रहा है कि सिलेंडर के थ्रू यहां पर blast करने की कोशिश की गई है। तो चलिए, ये तो आपका न्यूज है, लेकिन सबसे पहले मैं यहां पर अब आपको बताता हूं पूरे Pakistan के बारे में। तो जैसा कि देख सकते हैं यहां पर जो Pakistan है वो हमारे वेस्ट की तरफ है। तो यहां पर अगर आप Pakistan का देखोगे तो बेसिकली ये तीन देशों के साथ अपनी बाउंड्री शेयर करता है। एक तो आप देख सकते हो वेस्ट वेस्टर्न साइड में अफगानिस्तान है और ईरान है, और ईस्टर्न साइड में भारत है। लेकिन आपको पता है क्योंकि ये जो गिलगित बल्तिस्तान वाला एरिया है पीओके, ये Pakistan के कब्जे में है, इसकी वजह से यहां पर जो चाइना की बाउंड्री भी है वो भी यहां पर इसके साथ मिलती है। लेकिन ध्यान रखिएगा हमारे लिए ये बेसिकली तीन देशों के साथ ही मिलता है, क्योंकि अभी भी ये हमारा ही हिस्सा है जो है पीओके, Pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर। तो यहां पर आप देख सकते हो इसकी कैपिटल है इस्लामाबाद। अगेन ये भारत के साथ काफी सटा हुआ बॉर्डर के पास ही है। और यहां पर आपको देखने को मिलेगा karachi, जिसकी मैं आपसे बात कर रहा था। ये काफी बड़ा बंदरगाह भी है और यहां पर काफी सारे जो ट्रांसपोर्टेशन है शिप्स वगैरह के थ्रू वो इसी के थ्रू यहां पर किए जाते हैं। इसके अलावा जो ग्वादर पोर्ट है वो आपका इस साइड देखने को मिलेगा, एकदम वेस्टर्न साइड में। यहां पर यह है आपका ग्वादर पोर्ट और इसी के यहां पर ईरान में ये आपका चाबहार पोर्ट भी आ गया। तो ये है बेसिकली आपका Pakistan. और अब हम यहां पर समझने की कोशिश करते हैं कि ये प्रोविंसेस में किस तरह से इसको बांटा गया है। तो बेसिकली अगर आप देखोगे यहां पर मैं आपको पहले ही बता दूं कि ये जो हमारा एक्चुअल फिगर है वो हम इसको मानते हैं। आपको पता है कि लद्दाख वाला ये हमारा बाउंड्री इस तरह से बनाया गया है और जो जम्मू कश्मीर का है ये इधर है, मतलब कि जो गिलगित बल्तिस्तान है वो हमारा अब लद्दाख में आ जाता है। तो जो Pakistan का पार्ट है वो सिर्फ ये है, लेकिन यहां पर जो आप देख रहे हो ना ये सेकंड डायग्राम है, ये जो सिक्स्थ वाला है और सेवेंथ वाला है यही है पीओके, जो कि हम अपना हिस्सा इसको मानते हैं। तो सेवेंथ वाला ये आपका गिलगित बल्तिस्तान हो गया और सिक्स्थ वाला बेसिकली ये हो गया पीओके, जिसको Pakistan के द्वारा बोला जाता है आजाद जम्मू एंड कश्मीर। और इसका जो कैपिटल है ये है आपका मुजफ्फराबाद। तो यहां पर आप ध्यान रखिएगा टोटल सेवन प्रोविंसेस में इसको बांटा गया है। एक एक करके मैं आपको बताता हूं। तो यहां पर सबसे पहला है आजाद जम्मू कश्मीर, जो कि बोला जाता है ये वाला जो छोटा सा पतला हिस्सा है, ठीक है, ये सिक्स नंबर वाला, और इसका कैपिटल मुजफ्फराबाद है। इसके अलावा आपने बलूचिस्तान के बारे में काफी ज्यादा सुना होगा। तो सबसे बड़ा जो एरिया कवर करता है, सबसे बड़ा जो प्रोविंस है वो है आपका बलूचिस्तान, जिसका काफी हद तक ये वाला बाउंड्री जो है ईरान के साथ शेयर होता है। और बलूचिस्तान की जो कैपिटल है वो आपका क्वेटा। इसके अलावा गिलगित बल्तिस्तान आपको देखने को मिलेगा, ये वाला जो सेवेंथ वाला मैं कह रहा था आपसे, और इसकी कैपिटल गिलगित है। इसके अलावा जिस तरह से हमारे देश के अंदर जो कैपिटल है न्यू दिल्ली, तो नेशनल कैपिटल टेरिटरी हम कहते हैं, उसी प्रकार से Pakistan के अंदर भी इसको इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी कहा जाता है। तो ये हो गया आपका इस्लामाबाद। इसके अलावा खैबर पख्तूनख्वा है, ये जो आप देख रहे हो ना सेकेंड नंबर वाला, ये खैबर पख्तूनख्वा है और इसकी जो कैपिटल है वो है आपका पेशावर। इसके अलावा पंजाब और सिंध, ये काफी इंपॉर्टेंट पार्ट है। इनफैक्ट यहां पर ज्यादातर जो मिलिट्री के जनरल्स वगैरह हैं वो आपके पंजाब प्रोविंस से ही आते हैं। ये जो थर्ड वाला है ये आपका पंजाब प्रोविंस, और इसी के साथ जो भारत वाला भी जो पंजाब है यहीं पर सटा हुआ है। और ये नीचे है फोर्थ नंबर वाला, दैट इज सिंध प्रोविंस, और इसी की कैपिटल है karachi. इनफैक्ट मैं आपको और बड़े में दिखाता हूं, ये रहा आपका सिंध और ये रहा karachi जहां पर आज ये blast हुआ है। और इसकी एक और काफी बड़ा शहर है जो कि आप यहां पर देख सकते हो, हैदराबाद, ठीक है। तो हैदराबाद भी ये आपका सिंध के अंदर आएगा। अब यहां पर थोड़ा जो पॉलिटिक्स है karachi का, अगर आप इसको समझ गए तो कहीं ना कहीं जो ज्यादातर जो blast के कारण है वो आपको समझ में आ जाएंगे। तो वहां पर दो बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्टी है जिसका नाम है Pashtun nationalist Awami national party ANP, इसको ध्यान में रखना। और एक और पार्टी है जिसको कहा जाता है मुहाजिर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट MQM। अब देखिएगा ये जो पश्तून है, तो पश्तून का तो आपको समझ में आ जाएगा कि इन ये जो माइग्रेशन है वहां से, ये अफगानिस्तान जो है आपका, वहां से माइग्रेट करके, ये अफगानिस्तान से काफी हद तक माइग्रेट करके यहां पर लोग आने लगे हैं सिंध प्रोविंस के अंदर। इसकी वजह से यहां पर इनका जो पॉपुलेशन है वो लगातार बढ़ता जा रहा है। और दूसरी तरफ ये जो मुहाजिर हैं ये रिलेट करता है आपका पार्टीशन से। तो बेसिकली क्या हुआ था, 1947 के बाद से यहां पर फ्रीडम दी गई थी कि जो लोग जाना चाहते हैं Pakistan में वो Pakistan जा सकते हैं और जो लोग भारत आना चाहते हैं वो आ सकते हैं। तो क्या हुआ था कि जो आपका पंजाब के साथ सटा हुआ ये जो प्रोविंस था, हमारा देश का ये जो पंजाब है ईस्टर्न साइड वाला और ये जो वेस्टर्न साइड वाला ये जो पंजाब है जिसके कैपिटल लाहौर है, तो क्या हुआ था कि जो पंजाबी मुस्लिम थे वो क्या कि इधर शिफ्ट हो गए, तो ज़्यादातर वो पंजाब के प्रोविंस में रह गए। लेकिन हमारे देश में बाकी जगह से, चाहे यूपी हो गया, राजस्थान हो गया, बॉम्बे, दिल्ली, इस तरह से यहाँ से जो मुस्लिम्स गए थे Pakistan के अंदर, वो बेसिकली आपका सेटल हुए थे सिंध प्रोविंस के अंदर। और सिंध प्रोविंस के अंदर क्या हुआ था, जब ये गए थे तो ये अलग अलग एथनिक बैकग्राउंड, अलग अलग सोशल, अलग अलग डिफरेंट रीजन से गए थे। तो इनके यहाँ पर इनके पास कोई एक कंबाइनिंग फोर्स नहीं था, लेकिन एक चीज था, दैट इज कि वो माइग्रेट किए थे। तो ये जो शेयर्ड हिस्ट्री है इन सभी लोगों की, जो लोग बाकी हिस्सों से सिंध के अंदर सेटल हुए थे, इनकी जो शेयर्ड हिस्ट्री थी वो एक साथ इनको ले आई और तब जाकर आगे चलकर इन्होंने फॉर्म किया MQM, Muhajir Muttahida Qaumi movement. In fact यहाँ पर मुहाजिर जो है वो आपका एक उर्दू वर्ड है, इसको कहा जाता है माइग्रेट, मतलब कि वो लोग जो अपना होमलैंड छोड़कर यहाँ पर दूसरी जगह सेटल होने जाते हैं, माइग्रेशन, तो इसी को मुहाजिर्स कहते हैं। तो क्या होने लगा कि लगातार जो MQM है और जो ANP है उनके बीच में कई सारी लड़ाइयां अक्सर देखने को मिलती हैं और इसी की वजह से karachi के अंदर काफी हद तक जो blast वगैरह हैं वो आपको लगातार देखने को मिलेंगे। तो एक तो ये कारण हो जाता है जिसकी वजह से karachi में इतने blast वगैरह होते हैं। दूसरा, यहां पर आजकल Civil War जैसा सिचुएशन बताया जा रहा है। इनफैक्ट इसके ऊपर तो मैंने एक डिटेल में यहां पर आपके लिए वीडियो बनाया था। दैट इज, हुआ क्या है कि इमरान खान और इस पहली बार ऐसा देखने को मिल रहा है कि काफी बड़ा एक ऑपोजिशन जो है वो आर्मी के खिलाफ भी आ गया है। आर्मी के अगेंस्ट भी यहां पर काफी बड़ी बड़ी रैलीज निकाली जा रही हैं। स्पेशली जो इमरान खान है उसको हटाने की बात यहां पर डिमांड कर रहा है जो ज्वाइंट ऑपोजिशन है। इस तरह के बड़े बड़े रैलीज यहां पर निकाले जा रहे हैं और जो फोर बिगेस्ट ऑपोजिशन पार्टीज हैं Pakistan के अंदर, एक तो जो नवाज शरीफ की पार्टी हो गई, इसके अलावा जो भुट्टो है उसकी पार्टी हो गई पीपीपी, और जो फजलुर रहमान हैं जो राइट विंग एक्सट्रीमिस्ट हैं उनकी पार्टी, जो अवामी पार्टी है पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी, ये सब मिलकर और भी कई सारे स्मॉलर पार्टीज के साथ मिलकर एक मूवमेंट चला रहे हैं। लोगों का जो गुस्सा है, डिस्कंटेंट है राइजिंग प्राइसेस को लेकर, पावर कट्स को लेकर, इन सभी चीज को देखते हुए पीडीएम फॉर्म किया गया है, Pakistan डेमोक्रेटिक मूवमेंट, जिसकी वजह से लगातार रैलीज निकाली जा रही हैं। और इनफैक्ट मैं आपको बता दूं यहां पर क्या हुआ था कि अभी 16 तारीख को जो पंजाब का प्रोविंस है गुजरांवाला में, वहां पर 16 अक्टूबर को एक रैली हुई थी और karachi में भी यहां पर अभी 18 अक्टूबर को रैली निकाली गई थी। तो रिसेंटली यहां पर रैली भी निकाली गई है, तो इसको भी इससे लिंक करने की कोशिश की जा रही है कि जब भी इस तरह का मूवमेंट होता है तो उसको शांत कराने के लिए कई बार इस तरह के भी blast भी पिछले कई समय से देखे गए हैं। तो लेट्स सी कि यहां पर आगे क्या होता है, बट आई होप कि जो लिंकेज है karachi के अंदर, स्पेशली Pakistan के अंदर जो blast वगैरह का और सिंध प्रोविंस का, वहां पर लिंक बैठाने की आपको यहां पर चीजें समझ में आ गई होंगी। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई कोर्स परचेज करना चाहते हैं, आप StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। मैं लगातार कई सारे क्विजेस डालता हूं अपने इंस्टाग्राम पर, आप वहां पर जाकर एमसीक्यू को खेल सकते हो। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.